मन्ना डे वो थे जिन्नोंने इंडियन सिनेमा में संगीत का एक नया अध्याय जोड़ा था पदम श्री, पदम भूशन और दादा साहिफ फाल के एवार्ड से नवाज गए पाच दशक के करियर में मन्ना डे ने कई उतार चड़ाव देखे लेकिन संगीत की दुनिया में आज भी मन्ना डे से मज़ा हुआ कलाकार कोई नहीं है मन्ना डे का जन्म 1 मई 1919 को कोलकता में एक बंगाली परिवार में हुआ था बचपन से ही मन्ना डे माँ बाप से ज्यादा अपनी चाचा संगीताचार्य क्रिश्ना चंद्र डे से प्रेरित रहते थे उनके चाचा शास्त्री संगीत में पारंगत थे और इसी वजह से मन्ना डे का भी जुकाव संगीत की तरफ बचपन से ही था मनाडे के पिताजी का सपना था कि वो वकील बने क्योंकि घर में डॉक्टर भी थे और इंजीनियर भी मगर इधर मनाडे पहले से ही संगीत में पोरी तरह से रम चुके थे कॉलिज की दिनों से ही मनाडे अपने दोस्तों के साथ क्लास के पीछे के बैंच पर बैठ जाते थे फिर बैंच पे खोब ताल दे दे कर गाते थे इस बारे में जब कॉलिज के प्रिंसिपल को पता चला तो डांटने की बजाए उन्होंने उन लोगों को बहुत सपोर्ट किया मनाडे की कोलकता वाले घर पर संगीत की सारे महरत ही आते थे उनके चाचा उन्हें बुलाया करते थे रात भर गाना बजाना हुआ करता था उसी कमरे में उस्ताद साहब आते थे यही वज़े है कि बचपन से ही मनाडे को संगीत से लगाव था एक मात्र जिस फिल्म को गांधी जी ने देखा उसी फिल्म से बता और सोलो सिंगर मनाडे ने की थी शुरुआत मनाडे ने अपने चाचा और उस्ताद दबीर खान से संगीत की शिक्षा ली थी 1942 में पढ़ाई पूरी करने के बाद मनाडे अपने चाचा के साथ मुंबई आ गए संगीत की अच्छी समझ होने के कारण उन्होंने फिल्मों में असिस्टेंट म्यूजिक डारेक्टर के तौर पर काम करना शुरू किया गायक के तौर पर मनाडे को सबसे बड़ा ब्रेक 1942 में रिलीज हुए फिल्म तमन्ना से मिला इस फिल्म की गाने को मनाडे ने सुरया के साथ मिलकर गाया था गाने के बोल थे जागो आई उशा पोची बोले जागो ये गाना उस समय का सबसे बड़ा हिट रहा इसके बाद तो मनाडे की संगीत की गाड़ी चल पड़ी 1943 में फिल्म राम राज्य रिलीज हुई थी जिसमें मनाडे ने बत और सोलो सिंगर एक गाने को अपनी आवाज दी थी दिल्चस्प बात ये है कि राम राजे एक मात्र ऐसे फिल्म थी जिसे महात्मा गांधी ने देखा था टाइप कास्ट का हुए शिकार स्पेशलिस्ट होना वर्दान नहीं श्राप साबित हुआ मनाडे को गायकी से बहुत ही जादा लगाव था संगीत उनके लिए श्रद्धा थी यही वज़े है कि जब भी किसी फिल्म निर्माता को फिल्म में शास्त्री संगीत गवाना होता तो वो सिर्फ मनाडे को ही अप्रोच करते लेकिन हमेशा ही ये बात चर्चा का विशे रही है कि इतने शानदार गायकी के बाद भी मनाडे कभी ए लिस्टर सिंगर नहीं बन सके दौर ऐसा भी था कि रफी किशोर और मुकेश जैसे लेजन्डरी सिंगर की भी पहले पसंद मनाडे ही थे इतना ही नहीं रफी साहब ने एक बार कहा था कि पोरे दुनिया मेरे गाने को सुनती है और मुझे बस सुकोन मनाडे के गाने से ही मिलता है कठिन से कठिन गीत को मनाडे इतनी सहजता से गाते थे कि लगता ही नहीं था कि उन्होंने कोई एक्स्ट्र एफ़र्ट लिया हो शास्त्रे संगीत में पारंगत होने के कारण ही मन्ना डे भी टाइप कास्ट का शिकार हुए और उनकी गाय की भी शास्त्रे संगीत तक सिमट कर रह गई इसकी वजह से हलके फुलके गानों के लिए उन्हें कंसिडर करना बंध ही कर दिया गया था जबकि उनका गाया ए भाई जरा देख के चलो जैसा गाना बंपर हिट भी रहा था ये रात भीगी भीगी गाने के लिए राज कपूर ने की थी मननाडे के लिए सिफारिश मननाडे सिर्फ टाइब कास्ट का ही शिकार नहीं हुए थे बलकि ऐसा दौर भी था जब उनकी गाय की का भी अपमान किया गया किस्सा फिल्म चोरी-चोरी के गीत ये रात भीगी भीगी का है इस गीत के लिए एवे मैपन चेटियार लता के साथ मुकेश की आवास चाते थे वो खास तोर पर इस गाने की रिकॉर्डिंग के लिए मदरास से मुंबई आये थे वहीं संगीत कार शंकर जै किशिन की जोड़ी इस गीत को लता की संग मननाडे से गवाना चाती थी इसलिए रिकॉर्डिंग रूम में मुकेश को ना पाकर निर्माता मैपन तुरंथ शंकर के पास गए और पूछा कि मुकेश कहा है शंकर ने कहा कि इस गाने के लिए मननाडे परफेक्ट है लेकिन वो नहीं माने तब राज कपूर ने निर्माता को समझाया और कहा कि ये गाना मननाडे ही रिकॉर्ड करेंगे गाने के रिकॉर्डिंग हुई और गाना सुनकर मैपन के मुझे भी यही निकल पड़ा कि उन्हें गर्व होगा अगर ये गाना उनके फिल्म से जुड़ेगा मनाडे ने एक इंट्रिव्यू में इस बात का खुलासा किया था कि जब राज कपूर ने मुझे इस गाने के लिए चुना तो मैं खुशी के मारे रोने लगा था वो किसी दूसरे सिंगर की आवाज में ये गाना रिकॉर्ड करवा सकते थे लेकिन इसके लिए उन्होंने सिर्फ मुझे चुना किशोर कुमार के साथ गाने से जब मनाडे ने कर दिया इंकार बात है उस दोर की जब फिल्म पड़ोसन रिलीस हो गई थी 1968 की इस फिल्म का एक गाना एक चतुर नार बहुत फेमिस हुआ इस गाने की आवाज दी थी मननाडे किशोर कुमार और महमूद ने शुरुआत में इस गाने के लिए मननाडे ने मना कर दिया था वजह थी कि ये गाना किशोर कुमार और महमूद पर फिल्म आया गया था साथ ही इस गाने में बीच बीच में कुछ मजाक या अंदाज वाले शब्द भी डाले गए थे जिसे गाने की बीच में कहना था जब ये बात मनाडे को बताई गई तो वो इस बात के लिए राजी नहीं हुए और इधर किशोर कुमार मजाग या अंदाज वाले शब्द के लिए राजी हो गए मनाडे का कहना था कि वो संगीत के साथ मजाग नहीं कर सकते ऐसे में उनकी बात मान ली गई और गाने की रिकॉर्डिंग शिरू हुई गानी की शुरुआत में तो सब कुछ मनाडे के मताबिक ही हुआ लेकिन जब बात में किशोर कुमार ने मजाग या अंदाज वाला गाना शुरू किया तो मनाडे चुप हो गए उन्होंने पूछा कि ये कौन सा राग है इस पर महमूद ने उन्हें समझाया कि फिल्म में सीन के लिए ऐसा करना पड़ेगा इसलिए किशोर दाने इस तरीके से गाना गाया है मनाडे फिर भी राजी नहीं हुए और उन्होंने किसी तरह अपने हिस्से का गाना गाया लेकिन उन्होंने ओन शब्दों का इस्तिमाल नहीं किया जो उन्हें पसंद नहीं थे जब पत्नी ने दिखाई रहा ता मनाडे ने की पंडित भीम सेन के साथ जुगल बंदी एक बार पंडित भीम सेन जोशी के साथ मनाडे को गाने का मौका मिला उनका नाम सुनते ही वो इतने नर्वस हो गए कि उन्होंने पंडित भीम सेन के साथ गाने के लिए मना कर दिया दरसल जो गाना उन्हें पंडित भीम सेन के साथ गाना था उसमें मनना डे को उन्हें हराना था ये बात पता चलते ही उन्होंने गाने के लिए साफ मना कर दिया था जब वो उस रात घर गए तो पतनी को बताया कि उन्हें पंडित भीमसेन के साथ गाने का मौका मिला था लेकिन उन्होंने मना कर दिया इस बाद पर उनकी पतनी हैरान रह गई और कहा कि आप इतना बड़ा मौका कैसे खो सकते हैं। उन्होंने कहा कि पंडित भीम सेंग जैसे महारती के साथ मैं गाना कैसे गा सकता हूं। इसके बाद उनकी पतनी ने कहा कि आप भी शास्त्रे संगीत में उम्दा हैं और उनके साथ गा सकते हैं। साथ ही इस गाने के लिए शंकर जैकिशन ने भी बहुत समझाया जिसके बाद मन्ना डे गाना गाने के लिए मान गए। अगले दिन जब वो रिकार्डिंग स्टूडियो पहुँचे तो पंडित भीम सेन को देखते ही वो थर थर कापने लगे। आखिरकार किसी तरह गाने की रिकार्डिंग पूरी हुई और पंडित भीम सेन ने तारीफ करते हुए कहा कि अरे भाई फिल्म में ही हराना है असल मे नहीं तुम तो कॉम्पटीटर बन गए मनना डे और राजेश खना की जोड़ी रही बे मिसाल जिंदकी कैसी है पहेली हाई इस गाने को मनना दा ने ही अपनी आवाज दी थी आनंद फिल्म का ये गाना पहले फिल्म के बैक्ग्राउंड में बजने वाला था लेकिन जब इ इसे सुनते ही मंत्र मुख्ध हो गए इसके बाद राजेश खना ने प्रोडियूसर से कहा कि इस गाने का उन पर पिक्चराइजेशन किया जाए ना कि बैक्ग्राउंड में प्रोडियूसर ने उनकी ये बात मान ली और बाद में ये गाना उनहीं पर शूट हुआ इधर मनना डे भी राजेश खना की अक्टिंग के दीवाने थे वो कहते थे कि जब राजेश खना मेरे गानों की लिपसिंग करते हैं तो ऐसा लगता है कि मानों वो खुद ही गा रहे हो आनंद फिल्म ने मनना डे के साथ-साथ राजेश खना को भी करियर में नई उचाई दी थी जब जेल जाते जाते बच गए मन्ना डे किसा है नवाबों के शहर लखनव का लखनव के चार बाग स्टेशन पर एक संगीत समारों का आयोजन होना था जिसमें मन्ना डे टुनटुन जैसी हस्तियां शामिल होने वाली थी इस शोकी जम कर टिकेट भी बिके थे जब ए बहुत नराज हो गए और मन्ना डे पर शिकायत दर्ज करा दी साथ ही उन्हें जेल भेजे जाने की डिमांड भी की गई हलाकि कुछ समय बाद वो भागे हुए कारेकरता पकड़ लिए गए और मन्ना डे को राहत मिली नब्बे के दशक में संगीत को कहा अलविदा सिंगिं करियर में मन्ना डे ने कई भाशाओ में बे मिसाल गाने गाये हैं लेकिन नब्बे के दशक में उन्होंने म्यूजिक इंडस्ट्री से पूरी तरह दूरी बना ली थी साल 1991 में आई फिल्म प्रहार के गाने हमारी मुठी में गाने को उन्होंने अंतिम बार अपनी अवास दी थी तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक आप सब अपना ध्यान रखिए बाई बाई